दुर्गमता देख बीहड़ पथ की, जो ना कभी भी रुका कहीं पर। अनगिनती आघात सहे, पर जो ना कभी भी झुका कहीं पर। झुका रहा है मस्तक अपना, यह सारा संसार उसी को, जिसने मरना सीख लिया है, जीने का अधिकार उसी को। गुड मॉर्निंग, नमस्कार, सुप्रभात। How are you? Hope all of you are fine. Dear friends, I am Sushil Shukla and you are watching me on this platform English is easy with Sushil. ये सेशन उन समस्त विद्यार्थियों के लिए महत्वपूर्ण है जो किसी न किसी रूप में किसी प्रतियोगी परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं और साथ-साथ किसी एकेडमिक एग्जामिनेशन की प्रिपरेशन कर रहे हैं। Dear friends, you know, this is a series of one word substitutions and in today's video lecture we are going to learn some smart word. So are you ready? Yes, I know you are ready. And the first word of today's segment is incorrigible. So I suggest you to have a pen and paper so that you can write down these important one word substitution, and after this class you can use them in your day-to-day English conversation और अपने एग्जामिनेशन की भी प्रिपरेशन आप अच्छे से कर सकें। तो पहला जो शब्द हमारा है आज के इस सेशन का वो है incorrigible. I N C O R R I G I B L E. Incorrigible means that can not be corrected, जिसे सुधारा ना जा सके। जो कुछ भी सुधारा ना जा सके उसे हम इनकरिजिबल कहते हैं। तो इस शब्द का आप डेली इंग्लिश में भी यूज कर सकते हैं। जो कुछ भी आप देखें जो सुधारा ना जा सके उसे आप कह सकते हैं इट्स इनकरिजिबल। ये इनकरिजिबल है, अर्थात इसे सुधारा नहीं जा सकता है। So this is the first word and now coming to the second one. And दूसरा जो हमारा आज का इस सेगमेंट का जो इम्पोर्टेंट वर्ड है वो है विंसिबल। आपने सुना होगा vincible, V I N C I B L E, that can be won, जिसे जीता जा सके। जिसे जीता जा सके वो विंसिबल है, vincible, right? Vincible, V I N C I B L E. Hope आपने इसको नोट डाउन कर लिया होगा। विंसिबल मीन्स जिसे जीता जा सके, दैट कैन बी ओवरकम, जो ओवरकम किया जा सके उसे हम विंसिबल कहते हैं। यहीं पर एक शब्द और सीखते हैं हम, invincible, I N V I N C I B L E. Invincible means that can not be overcome, जिसे जीता ना जा सके। तो जिसे जीता जा सके वो विंसिबल है, एंड जो ओवरकम ना किया जा सके अर्थात जिसे जीता ना जा सके उसे हम इनविंसिबल कहते हैं। तो तीन शब्द हमने सीख लिए, इनकरिजिबल, विंसिबल और इनविंसिबल। आइए नेक्स्ट पे चलते हैं और जो नेक्स्ट हमारा वर्ड है वो है विजिबल।
आपने इस तरह के जो शब्द हैं इन्हें जरूर सुना होगा। Visible, V I S I B L, and you know visible means दृश्य, it means that can be seen, जिसे देखा जा सके वह विजिबल है। आप इन सारे वर्ड्स को नोट डाउन जरूर कर रहे होंगे, ऐसा मेरा विश्वास है। एंड ये प्रतियोगी परीक्षाओं के साथ साथ एकेडमिक और स्कूलिंग एग्जामिनेशंस में भी क्वेश्चन पेपर का हिस्सा बन रहे हैं। तो उन ट्रेंड, उस ट्रेंड को देखते हुए इन शब्दों का चयन किया गया है जिसे आज हमें इस सेगमेंट में सीखना है। तो visible, V I S I B L E, जिसे देखा जा सके, एंड वहीं पर एक शब्द और आप सीख लें, इसी का एंटोनिम होता है invisible, I N V I S I B L E, invisible means that can not be seen, जिसे देखा ना जा सके। तो, तो जिसे देखा जा सके that can be seen वो विजिबल है, and that can not be seen वह आपका इनविजिबल है। So friends, I think you all are getting these points. And next पे आते हैं, and the next one is, uh, audible. आप जरूर नोट डाउन कर लें, audible most important, uh, one word substitutions हैं ये, बार बार आपकी परीक्षाओं में इन्हें पूछा गया है। Audible, A U D I B L E, audible means that can, can be heard, जिसे सुना जा सके। जो कुछ भी आप सुन सकते हैं वह ऑडिबल है। आपकी ऑडिबिलिटी जानते होंगे, श्रव्यता, श्रव्य क्षमता जो होती है वो ऑडिबिलिटी है। तो audible, A U D I B L E, जो सुना जा सके, that can be heard, वो ऑडिबल है। और इसी के जस्ट एंटोनिम पे आते हैं inaudible, I N A U D I B L E, inaudible that can not be heard. तो जो सुना जा सके वह ऑडिबल है और जो ना सुना जा सके वो इनऑडिबल है। होप कि आपने इसे भी नोट डाउन कर लिया होगा, ऑडिबल और inaudible. So the next one पे आते हैं, आपने देखा होगा, सुना होगा, edible, E D I B L E, edible मतलब जिसे खाया जा सके, मतलब जो फिट टू बी ईटन हो, यानी जो खाया जा सके, that is edible. I think आप अच्छे से समझ रहे होंगे मैं क्या कह रहा हूँ। एडिबल जो खाया जा सके। और इसी के एंटोनिम पे आते हैं inedible, I N E D I B L E, जो खाया ना जा सके, not fit to be eaten, जो not fit to be eaten है means that can not be eaten, जिसे हम खा नहीं सकते वो इनएडिबल है। और that can be eaten, जिसे हम कंज्यूम कर सकते हैं, जिसका हम उपभोग कर सकते हैं, that can be consumed और eaten, that is edible. But on the other hand that can not be consumed and eaten, that is inedible. So dear friends, this, these were the words that we learned in today's segment, and these were the most important words and one word substitutions. हमने one word substitutions भी सीखे और उनके expressions भी सीखे। Hope you like the class, and if you like the class, just press the subscription button and hit the bell icon so that you may get more and more videos.
डियर फ्रेंड्स, आप मेरे साथ इंग्लिश को आसान भाषा में सीखते हैं। साथ ही साथ मैं उन सारे विद्यार्थियों का जो किसी प्रतियोगी परीक्षाओं का, का हिस्सा बनने जा रहे हैं और अंग्रेजी उसमें एक बड़ी भूमिका निभाती है, तो मैं उन सबका आह्वान करता हूं कि वे इस प्लेटफॉर्म से जुड़े और अपनी अंग्रेजी की तैयारी को एक गति प्रदान करें। Hope meet you again on tomorrow segment, same time, same platform. Till then stay home, stay safe, but remember कि वो जो तूफानों से लड़ते जा रहे हैं, <laughs> वो जो तूफानों से लड़ते जा रहे हैं, सच में वही दुनिया बदलते जा रहे हैं। Meet you tomorrow on the same platform, same time, in on the same segment. Till then stay home, stay safe. Thank you, thank you very much.